शैनाज गिल या तेजस्वी कौन है आगे कौन है पीछे इंस्ट्राग्राम के इंगेजमेंट रेट को लेके यह हम आपको बताएंगे इस वीडियो में इसके लिए इस वीडियो को अन तक जरूर देखें और ऐसे ही डाटाबेट्स अपडेट के लिए हमारे चैनल फ्लेश 24 को सब्स्राइब करना मत भूलेगा शैनाज गिल जो अपनी पॉपुलरिटी बिग बॉस 13 से लेके अब तक मेंटेन कर दी है बलकि शैनाज की पॉपुलरिटी अब तो काफी उपर चली गई है शैनाज गिल बिग बॉस 13 जीत तो नहीं पाई पर बिना जीते उनकी प्रकाष वो भी किसी से पीछे नहीं है तेजस्वी प्रकाष भी बिग बॉस के बाद हमें नागिन जरसे बड़े बजट की टीवी शो में दिख रही है उसके साथ साथ उन्हें ने लॉक अप फिट्वाने जूनियर के कुछ एपिसोड होस्त करते दिखे करन कुंदरा के स तेजस्वी प्रकाष के जितने भी इंस्टाग्राम के पोस्ट और रिल्स और वीडियो जो भी उसमें टाले है उसमें एंगेजमेंट राइट आई है 7.1 परसें अच्छा है 7 के उपर उनका इंगेजमेंट रेट है तो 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 अब शानास को और गिल के लास्वते की इंस् इंगेजमेंट रेट है 7.07 परसेंट मतलब शहनास गिल इंस्टाग्राम के इंगेजमेंट रेट में तेजस्वी प्रकाष को एक बार फिर से उन्होंने पीछे छोड़ दिया है और वह है नमबर वन इंस्टाग्राम इंगेजमेंट रेट जो की है फीमेल सेलिब्रेटी मे तो शानाज कॉर गिल ने एक बार फिर से साबीत कर दिया है कि सिर्फ एक बिग बॉस का सीजन जीतना ही बड़ी बात नहीं है ओडियन्स के दिल में एक एक्ट्वल पोजिशन बनाना, ओडियन्स के दिल में अपने लिए प्यार बनाना वही सबसे बड़ी बात है इसलिए शानाज कॉर गिल वो बिग बॉस की सेलिब्रेटी है जो बिना जीते ही बड़े बड़े बिग बॉस सीजन के विनर्स को भी पीछे चोड़ रही है तो यहां पर शानाज में एक बड़ फिर से मार ली है बाज रेक्ते आगे क्या होता है क्या तेजस्वी शानाज को पकर पाती है या शानाज ऐसे ही अपनी लीट को बड़करा रखती है तो इस वीडियो में इतना ही और ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल के साथ जुरे रहे हैं तिल दन बाई टेक क्या